आजकल के ज़माने में साफ़ हवा में सांस लेना भी एक लग्जरी बन के रह गया है। जो लोग शहरों में रहते हैं वो मेरी इस बात से ज़रूर रिलेट कर पाएंगे बहुत अच्छी तरह से। आजकल हमारे आसपास का एनवायरनमेंट जो है वो बिल्कुल टॉक्सिक बन चुका है। हमारे जो आसपास की हवा है जिसके अंदर हम सांस लेने के लिए मजबूर हैं वो टॉक्सिक है, और उसी जब टॉक्सिक हवा में हम लोग सांस लेते हैं तब हमें कई तरह की बीमारियां होती हैं, कई तरह के रेस्पिरेटरी डिजीज़ और कई तरह की अलग अलग बीमारियाँ ये हवा आपको दे के जाती है। तो आज की वीडियो में हम लोग इसी प्रॉब्लम का सोल्यूशन ढूंढने की कोशिश करेंगे। मैं आपको 12 ऐसे प्लांट्स का नाम बताऊंगा, 12 ऐसे प्लांट्स के बारे में बताऊंगा जो कि अगर आप अपने घर में रखेंगे तो आपके ऑक्सीजन लेवल्स को बढ़ाएंगे, घर के आपके कमरों को ऑक्सीजनेट करेंगे, आप जो टॉक्सिन्स जो आपके एनवायरनमेंट में आपके आसपास हैं उनको ये प्लांट्स अब्जॉर्ब कर लेते हैं और आपको ऑक्सीजन 24 घंटे प्रोवाइड करेंगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो शुरुआत करते हैं सबसे पहले जो कि है फाइकस या जिसको पीपल भी बोलते हैं। तो पीपल का पौधा या जो फाइकस का पौधा है उसको आप घर में रखेंगे तो आपको 24 घंटे ऑक्सीजन देगा, रात के टाइम पे भी ऑक्सीजन देता है आपको ये। तो पीपल को जो है आप घर में किस तरह से लगाएं, आप इसकी बॉन्साई को घर में ला सकते हैं, बॉन्साई की तरह से उगा सकते हैं। बॉन्साई के लिए एक आइडियल प्लांट है क्योंकि बहुत ही क्विकली बहुत जल्दी ग्रो करता है, तो इसीलिए आप इसे बॉन्साई की तरह घर में लगा सकते हैं, घर के कहीं आसपास लगा सकते हैं। पीपल की जो फाइकस है उसकी काफ़ी सारी अलग अलग वैरायटीज़ हैं, वीपिंग फिग हो गया और काफ़ी अलग अलग इसकी वैरायटीज़ हैं, बहुत ही सुंदर और इसकी चमकदार पत्तियाँ होती हैं, तो आप अलग अलग वैरायटीज़ इसकी घर में ला के लगा सकते हैं। दूसरा प्लांट आज की लिस्ट में है एलोवेरा। एलोवेरा का प्लांट काफ़ी कॉमन प्लांट है, बहुत ज़्यादा कोई महंगा प्लांट या बहुत कोई रेयर प्लांट नहीं है, बहुत ही कॉमन प्लांट है, सभी नर्सरीज़ पे आपको बहुत ही आसानी से मिल जाता है, लेकिन इसके फ़ायदे जितने गिनवाए जाएँ उतने कम हैं। एलोवेरा को किसी सनी लोकेशन पे आप किसी जहाँ पर धूप आती हो उस वाले खिड़की के पास भी इसको रख के उगा सकते हैं। ये पौधा अपने अंदर काफ़ी सारा पानी स्टोर करके रखता है। इसकी पत्तियों में आपको पता ही है, इसकी पत्तियों से जेल बनता है जो कि काफ़ी सारे ब्यूटी प्रोडक्ट्स में और काफ़ी ज़्यादा हेल्थ ड्रिंक्स में भी इस्तेमाल किया जाता है। तो उसको आप कहीं सनी लोकेशन पे रख सकते हैं, कहीं सनी विंडो के आसपास रख सकते हैं, और ये भी 24 घंटे ऑक्सीजन देने वाला पौधा है। तीसरे नंबर पर आज की लिस्ट में आता है नीम का पौधा। तो नीम का पौधा एक ऐसा पौधा है जो कि आपको काफ़ी सारी बीमारियों से बचा के रखता है, काफ़ी सारी बीमारियों से दूर रखता है। आप इसको घर में लगा सकते हैं, बॉन्साई की तरह आप इसको घर में उगा सकते हैं या घर के आसपास कहीं लगा सकते हैं, और ये भी 24 घंटे आपको ऑक्सीजन देता है। इसका नीम का तेल आपको पता ही है, नीम का तेल हम लोग पौधों में छिड़कते हैं, पौधों में से कीड़े कीड़ों को भगाने के लिए। अगर आपको कोई स्किन इन्फेक्शन है, कोई स्कैल्प पे आपके इन्फेक्शन है, तब भी आप नीम का तेल अपने ऊपर लगा सकते हैं। चौथे नंबर पर आज की लिस्ट में आता है मनी प्लांट। मनी प्लांट एक काफ़ी कॉमन प्लांट है, बहुत ही ज़्यादा बिगिनर फ्रेंडली है, कोई भी इसको घर में लगा सकता है, लेकिन ये बहुत कॉमन है। इसका मतलब ये नहीं है कि आप इसको अंडर एस्टिमेट कर लें और सोचें कि ये तो बिल्कुल कॉमन सा प्लांट है, ये हमें क्या फ़ायदा देगा। इस प्लांट की जो पत्तियां हैं वो आपके घर के सारे टॉक्सिन्स को अब्जॉर्ब कर लेती हैं, खींच लेती हैं और आपके घर को ऑक्सीजनेट करती हैं, ऑक्सीजन से भर देती हैं। तो इसको ज़रूर आप घर में लगाइए, इसको लगाना बहुत ही आसान है। आप इसे मिट्टी में लगा सकते हैं, मिट्टी में नहीं लगाना चाहते तो आप इसको पानी में भी लगा सकते हैं, तो इसे ज़रूर घर में लगाइए।
पाँचवें नंबर पर आज के लिस्ट में आएगा एरेका पाम। एरेका पाम जो है एक बहुत ही खूबसूरत, बहुत ही सुंदर पौधा है। इंडोर रखने के लिए आप इसे घर के अंदर रख सकते हैं, कमरे के अंदर रख सकते हैं, आप बेडरूम में, ड्राइंग रूम में, लिविंग रूम में कहीं पर भी रख सकते हैं जहाँ पर भी आपके पास स्पेस हो। अगर आपके पास कोई सनी लोकेशन है, कोई विंडो है जहाँ से धूप आती हो तो वहाँ रखें तो बहुत अच्छा है, लेकिन अगर आपके पास धूप नहीं भी आती तब भी आप इस प्लांट को रख सकते हैं। बस इसे हफ्ते में एक दिन थोड़ा सा किसी ब्राइट जगह पे जहाँ पर धूप आती हो वहाँ रख दें। इसके अलावा बाकी के छः दिन आप इसे पूरे दिन अपने इंडोर रख सकते हैं बहुत ही आसानी से। आज के लिस्ट में छठे नंबर पर आता है तुलसी का पौधा। अगर आप मुझसे बोलें कि मेरे पास घर में सिर्फ एक ही पौधा रखने की जगह है तो शायद तुलसी का वो पौधा होगा जो कि मैं आपको रेकमेंड करूंगा कि इसको आप घर में ज़रूर रखिए। तुलसी का पौधा जो है वो आपको 24 घंटे ऑक्सीजन देता है, आपके आसपास के एनवायरनमेंट में से टॉक्सिन्स को खींचता है और अगर आपको कुछ भी बीमारी हो जाती है, अगर आपको कोई वायरल इन्फेक्शन हैं, कुछ भी है तो आप इसका काढ़ा बना के पीजिए, आपको इंस्टेंटली आराम मिलेगा। तो तुलसी के पौधे को ज़रूर आप घर में लगाइए। इसकी काफ़ी सारी वैरायटीज़ आती हैं। आप राम तुलसी, श्याम तुलसी, काफ़ी अलग अलग इसकी वैरायटीज़ हैं, आप उसमें से कोई भी लगा सकते हैं। मैंने इस पर पूरी वीडियो बनाई हुई है अलग अलग वैरायटीज़ के बारे में, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आप वहाँ से जाके उसे देख सकते हैं। सातवें नंबर पर आज की लिस्ट में आता है स्नेक प्लांट। तो जो स्नेक प्लांट है वो इंडोर लगाने के लिए, कमरे के अंदर रखने के लिए एक आइडियल प्लांट है। आप इसको बहुत ही आसानी से कटिंग से उगा सकते हैं। कहीं से आप कटिंग्स ले आइए इसकी थोड़ी सी और उसको आप मिट्टी में गड़ा दीजिए। अगर आपके पास मिट्टी भी नहीं है तब भी आप इसको नारियल का बुरादा जो आता है, जिसको कोकोपीट बोलते हैं, कोकोपीट के अंदर भी आप इसको उगा सकते हैं बहुत ही आसानी से। पानी में भी ये रूटिंग ले लेता है। और कुछ साल पहले जो नासा की एयर प्योरीफाइंग प्लांट्स की लिस्ट आई थी उसके अंदर भी इसका मेंशन था, तो उसको आप ज़रूर घर में उगाइए, बहुत ही ईजी टू ग्रो पौधा है। आठवां प्लांट आज की लिस्ट में है स्पाइडर प्लांट। स्पाइडर प्लांट जो है काफ़ी ज़्यादा आइडियल प्लांट है, ये भी इंडोर लगाने के लिए बहुत ही एक अच्छा पौधा है। बहुत ज़्यादा अगर आपके यहाँ सनलाइट नहीं भी आती है तब आप इसे आर्टिफिशियल लाइट्स के अंदर, कमरे के अंदर जो है इसको बहुत ही आसानी से उगा सकते हैं। स्पाइडर प्लांट काफ़ी अलग अलग वैरायटीज़ में आपको मिल जाता है। वेरीगेटेड आता है जिसके अंदर वाइट जो स्ट्राइप्स होती हैं पत्तियों में वैसा भी आता है, टोटली जो ग्रीन होता है वो भी आते हैं। काफ़ी अलग अलग बहुत ही सुंदर वैरायटीज़ इसकी आती हैं। आप इसको हैंगिंग बास्केट में लगा सकते हैं बहुत ही आसानी से। इसके अलावा पानी भी इसको ज़्यादा नहीं चाहिए होता है। इसकी जो जड़ें होती हैं वो ट्यूबरस होती हैं। ट्यूबरस जड़े का मतलब है कि वो अपने अंदर जो है पानी को स्टोर करके रखती हैं, जो उसकी जड़ें होती हैं, तो इसलिए बहुत ज़्यादा पानी इसको मत दीजिए। नौवां प्लांट आज की लिस्ट में है पीस लिली। पीस लिली एक ऐसा प्लांट है जो कि शेड लविंग प्लांट है। शेड लविंग प्लांट का मतलब है कि इसको कैनपी में या शेड में उगना से पसंद है, डायरेक्ट धूप इसे पसंद नहीं है। तो इसीलिए वो लोग जो बार बार पूछते हैं कि हमारे घर में धूप नहीं आती है, हमारे घर में सनलाइट नहीं है, हम कौन से पौधे लगाएं, तो पीस लिली एक ऐसा प्लांट है जो कि आपके घर में थ्राइव करेगा, बहुत अच्छे से चलेगा। इसको आप इंडोर भी रख सकते हैं, किसी विंडो के पास आप इसे इंडोर भी बहुत ही आसानी से उगा सकते हैं। दसवें नंबर पर आज की लिस्ट में आता है बैम्बू प्लांट, या जिसको कॉमनली हम लोग लकी बैम्बू बोलते हैं। तो जी हाँ, लकी बैम्बू भी एक ऐसा पौधा है जो आपके घर में 24 घंटे ऑक्सीजन देता है और अपने एनवायरनमेंट में, अपनी हवा में आसपास से टॉक्सिन्स को ये अब्जॉर्ब कर लेता है।
तो लकी बैम्बू को बहुत ही आसानी से लगाइए। लकी बैम्बू को आप पानी में से उगा सकते हैं, ये मिट्टी में भी उगता है। पानी में इसकी जो ग्रोथ है थोड़ी सी स्लो होती है मिट्टी के कंपैरिजन में, और ये पौधा भी आप आर्टिफिशियल लाइट्स के नीचे अपने कमरे के अंदर भी अगर आप इसे उगाएँ तो बहुत अच्छे से चल जाता है। तो लकी बैम्बू ज़रूर आप घर में बहुत ही आसानी से लगा सकते हैं। ग्यारहवें नंबर पर आज की लिस्ट में आता है रबर प्लांट। इसकी जो फोलिएज है, इसके जो पत्ते हैं वो काफ़ी लेदरी, काफ़ी थिक और काफ़ी ज़्यादा शाइनी और सुंदर होते हैं। तो इसके जो पत्ते हैं ये आपके घर में सुंदरता तो ऐड करेंगे ही, साथ में आपको 24 घंटे ऑक्सीजन भी देंगे। तो इसको भी आप ज़रूर घर में लगाइए। ये भी इंडोर आप आर्टिफिशियल लाइट में रख सकते हैं। अगर आपके पास विंडो के पास कहीं स्पेस है तो बहुत अच्छा है, वरना आर्टिफिशियल लाइट में भी ये चल जाता है। तो इसको रबर प्लांट को ज़रूर आप घर में लगाइए। बारहवें नंबर पर आज की लिस्ट में है सिंगोनियम प्लांट। तो जो सिंगोनियम प्लांट है वो इंडोर प्लांट है ये भी। तो जिन लोगों के घर में धूप नहीं आती है तो वो इसे बहुत ही आसानी से इंडोर कमरे के अंदर भी इसे रख सकते हैं आर्टिफिशियल लाइट्स के नीचे। बस एक सजेशन मैं आपको देना चाहूँगा, सिंगोनियम प्लांट अगर आप उगाना चाहते हैं वो ये है कि जब भी आप इसे उगाएं तो किसी मॉस्टिक के सहारे से उगाएं। उससे ये प्लांट एक बहुत ही सुंदर शेप में उगता है और जो कि काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगता है। दो कलर्स में अवेलेबल होता है सिंगोनियम प्लांट। ये पिंक कलर की पत्तियों में भी आता है जो कि बहुत ज़्यादा यूनिक लगता है। पिंक के अलावा ये नॉर्मल जो ग्रीन पत्तियों वाला सिंगोनियम होता है वो तो आता ही आता है। तो दोनों में से किसी भी आप प्लांट को घर में उगा सकते हैं। तो दोस्तों ये तो थी आज की मेरी video 12 ऐसे पौधों के बारे में जो कि 24 घंटे आपको ऑक्सीजन देते हैं, 24 घंटे आपकी हवा को साफ़ करते हैं और आपके एनवायरनमेंट को साफ़ बनाते हैं। तो मुझे उम्मीद है आपको आज की video पसंद आई होगी, आपको कुछ नया सीखने को मिला होगा। अगर आपको video अच्छी लगी तो उस video को लाइक करना बिल्कुल मत भूलिए और मेरे चैनल को आप सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। Thank you so much for watching. फिर मिलते हैं अगली video के साथ।